Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास, आपको अपने चैनल में स्वागत करता हूँ। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको डेली NOTIFICATION सबसे पहले मिल सके। व्हाट्सएप नंबर मैंने दिया हुआ है, अगर आपने ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो मुझको मैसेज करके व्हाट्सएप पे मुझसे जुड़ सकते हैं। तो स्टूडेंट, अब काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं, क्योंकि जो आपके O LEVEL के रजिस्ट्रेशन की डेट थी वो आपकी ख़त्म हो चुकी है, लेकिन आपको अभी तक आपको ये नहीं मालूम है कि आप जो कोर्स कर रहे हैं क्या वो सही कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन किया है या अभी आप करने वाले हैं। क्योंकि मेरे पास काफ़ी लोगों के फ़ोन आए हैं कि सर हमारी जो रजिस्ट्रेशन की डेट है वो यहाँ पे शो हो रही है। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, due to COVID nineteen registration date of जो आपकी थी रजिस्ट्रेशन की न्यू एडमिशन के लिए O level july exam के लिए, वो आपकी 25 अप्रैल थी। तो ये कोर्स जो है, ये कोर्स हम लोग कर रहे हैं, जिसमें कि हमारे पास दो सिलेबस अवेलेबल हैं, जो कि एक ओल्ड है आपका और एक न्यू। हमारे पास दो सिलेबस अवेलेबल हैं, जो कि एक सिलेबस हमको ये पढ़ना है और दूसरा सिलेबस है वो हमारे पास ओल्ड वाला है, जो कि 2019 का सिलेबस था, ये हम पढ़ रहे थे। तो ये दो सिलेबस हैं हमारे पास जो जिनका रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट थी हमारी 25 अप्रैल, ठीक है। और यहाँ पे जो लिख के आ रहा है due to COVID nineteen registration date of N I L T N S Q F courses. तो यहाँ पे ध्यान दें, काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि सर इसकी डेट 30 तारीख है, तो क्या अभी हम फॉर्म भर सकते हैं? तो मैं बता दूं आपको एन एस क्यू एफ जो कोर्सेज हैं ये आपके अलग कोर्स हैं, इसमें आपके O LEVEL के कोर्स नहीं आते हैं। और ये मंथ ऑफ मार्च 2020 साइकिल का है ये, और एक्सटेंड किया गया 30 अप्रैल तक। तो इस आज 30 अप्रैल है, तो आज क्या इसके लिए आप फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं? तो मैं आपको बता दूं, क्योंकि कल मेरे पास काफ़ी लोगों के फ़ोन आए थे कि सर आ, मैंने वेबसाइट पे देखा है तो वहाँ पे 30 अप्रैल लास्ट डेट दिखा रहा था, तो क्या मैं O LEVEL के लिए उसके लिए अप्लाई कर सकता हूँ? तो मैं आपको रजिस्ट्रेशन दिखा देता हूँ, जो कि ये वाला हमारे पास है, जो कि हम लोग कोर्स करते हैं, जो कि हमारा सॉफ्टवेयर का कोर्स है, जो कि सभी पुलिस विभाग में आप पीओ के लिए अप्लाई करें या फिर एलडीसी के लिए, यूडीसी के लिए, या फिर एसआई के लिए, या एआरओ एसआरओ सभी के लिए आप आपको इसी वाले रजिस्ट्रेशन के साथ जाना था, जो कि हमने आपको सिलेबस अभी दिखा दिया। ये सिलेबस आपका है जो कि आपको पढ़ना है, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी जो 25 तारीख वाली डेट थी, अप्लाई आप 9 पे जाएंगे तो यहाँ पे इस समय आपके लिए कोई डेट अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे आप गए, आपने लॉगिन किया और यहाँ पे जब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको इस समय कोई डेट अवेलेबल नहीं दिखा रहा है, क्योंकि जब आपको डेट दिखाता है तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लिख के आता है जुलाई एग्जाम के लिए। यहाँ पे आप कहीं पे भी जुलाई आपका लिख के नहीं आ रहा, तो आप देख सकते हैं इसका मतलब है कि रजिस्ट्रेशन जो है इस समय क्लोज हो चुका है। तो अब यहाँ पे आप जाके फॉर्म भरेंगे उसका कोई बेनिफिट नहीं है। आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है उसकी लिमिट होती है, तो लिमिट को दो या तीन, तीन बार इस बार आपकी डेट जो है एक्सटेंड की जा चुकी है, जनवरी में, फिर फरवरी में, फिर मार्च में, और लास्ट आपकी 25 अप्रैल तक आपकी जो डेट की गई थी इसकी, ये आपके O LEVEL सॉफ्टवेयर कोर्स की थी। अब इसकी डेट कोई नहीं है न्यू एडमिशन की, अगर कोई डेट आती तो हम आपको बता देंगे, आप फॉर्म भर सकते हैं, नहीं तो फिर आप सीधे फॉर्म भरेंगे जनवरी एग्जाम के लिए, अक्टूबर सितंबर में जो भी आपका फॉर्म आएगा।
और आपको दिखा देते हैं कि जो N S Q F O level का कोर्स होता है तो यहाँ पे जाएंगे आप, कोर्सेज पे जाएँ, यहाँ पे आपको कोर्स की लिस्ट मिल जाएगी। जो हम लोग करते हैं उसको कहते हैं नॉन फॉर्मल कोर्स के अंतर्गत हमारा ये O level, A level, B level और सी लेवल जो आता है, ये ट्रिपल सी वगैरह, ये आपका अदर कोर्स है। तो ये देखें यहाँ पे जो कोर्स है ये हम लोग कोर्स कर रहे हैं, जिसको कि हम लोग कहते हैं फॉर्मल नॉन फॉर्मल कोर्स। और ये जो रजिस्ट्रेशन की डेट दिखा रहा है N S Q F course है, जो कि यहाँ पे आपका दिखा रहा है, फिर से आपको दिखा देते हैं, क्योंकि डाउट ना रखें, बिल्कुल सही कोर्स के लिए अप्लाई करें। अगर आप इसके लिए अप्लाई करते हैं तो ये आपका ओ लेवल के अंतर्गत नहीं आएगा। तो ये देखिए यहाँ पे जो है N S Q N S Q F E से nationally integrated education and competency based framework that enable person to acquire desired uh, complete, uh, competency level. The National Skill Qualification Framework organize uh, qual qualifications according to a series of level. तो ये एक प्रकार 2013 से ये आपका कोर्स चल रहा है। तो इसके अंदर 75 कोर्सेज एनएलटी ने अप्रूव किए हैं और उनकी लिस्ट है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। कोर्स की ड्यूरेशन है एक से चार सौ, चार, चार सौ एक से एक हज़ार और एक हज़ार एक से अब तक की इसमें ड्यूरेशन है। फीस है सौ, दो सौ और तीन सौ plus G S T. List of courses यहाँ पे अवेलेबल है, इसको हम आपको दिखा देते हैं। तो आप देखें यहाँ पे कहीं आपको क्या ओ लेवल दिखाई दे रहा है। तो ये आपके जो कोर्स हैं post diploma in electronic and production है, एडवांस डिप्लोमा हार्डवेयर नेटवर्किंग है, नेटवर्किंग स्पेशलिस्ट है, रिपेयर मेंटेनेंस पावर सप्लाई है, एडवांस डिप्लोमा इन कंप्यूटर है और जिसको ए डी सी ए बोलते हैं वो भी आप कर सकते हैं। उसके बाद सर्टिफिकेशन एंड एड्रीनो का है आपका, डेटा साइंटिस्ट का है, सर्टिफिकेट कोर्स एंड रिलेबिलिटी है। तो ये तमाम कोर्स है, वेब डिजाइनिंग का है, ऑटोमेशन का है, PC assembly, graphic design, audio, two D animator, repair and PC और तकरीबन यहाँ पर फोर्टी फोर कोर्स यहाँ, चौवालीस कोर्स यहाँ पे अवेलेबल है। इसमें कहीं आपका O level, A level, B level का जिक्र नहीं किया गया। तो ये जो रजिस्ट्रेशन है वो अभी आपके चल रहे हैं, जिसकी लास्ट डेट है तीस अप्रैल। और ये जो कोर्स मैं आपको दिखा रहा हूँ ये आपके एग्रीगेटेड इंस्टीट्यूट जो होते हैं वहाँ से आपके ये होते हैं। तो इनके लिए लिस्ट ऑफ रीजनल कोऑर्डिनेटर या यहाँ पे जो लिस्ट ऑफ इंस्टीट्यूशन है वो आप देखें, वहाँ से ही आप इसको कर सकते हैं। इसको डायरेक्ट करने का कोई प्रावधान नहीं होता है। आप इसके लिए अगर यहाँ पे अप्लाई now पे जाएंगे तो यहाँ पे क्या आपको ऑप्शन मिलता है, तो आपको देखिए यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको ये मिलता है शॉर्ट टर्म कोर्स और लिखा हुआ N S Q S affiliated, N S Q F align course जो है यहाँ पे, जैसे कि आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं वेबसाइट ओपन होके आएगी और ये कोर्स आपके जो होंगे वो आपके इंस्टीट्यूट के थ्रू होंगे, ये आपके डायरेक्ट नहीं होते हैं। तो आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन अभी आप कर सकते हैं, इसकी डेट है आपकी तीस तारीख, तो ये ज़रूर ध्यान दें। Post graduate diploma in production designing का है, तो ये आपका जो कोर्स है, इन सभी कोर्स के लिए आपका रजिस्ट्रेशन है वो तीस तारीख तक चल रहे हैं, जो कि आप इंस्टीट्यूट के माध्यम से जाके करवा सकते हैं। तो ये आप बिल्कुल ध्यान दें, गलत फॉर्म ना भरें। तो एन एस क्यू एस लेवल के जो कोर्स है वो यहाँ पे इसकी लिस्ट आपकी पूरी दी गई है, करीबन सिक्सटी एट कोर्स अभी जो चल रहे हैं उसकी डेट यहाँ पे अवेलेबल है। तो इनके लिए अभी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं तीस अप्रैल। और बाकी जो उसकी कोर्स की है जो हम लोग करते हैं वो देखिए यहाँ पे लिख के आ रहा है मार्च 2020 का है, उसका कोर्स का भी जो डेट एक्सटेंड की गई है वो तीस अप्रैल तक, यानी कि मार्च का जो एग्जाम था अभी तक नहीं हो पाया है। उसका अलग पैटर्न होता है, तो उसके बारे में आप अपने इंस्टीट्यूट में पता करें अगर आप कर रहे हैं तो। ये कोर्स आप ना अप्लाई करें जो भी O LEVE के स्टूडेंट हैं और एसआई वगैरह की job A R O A R O के लिए करना चाहते हैं, तो ये सर्टिफिकेट हेल्पफुल नहीं होंगे आपके लिए, ये जो ध्यान रखें। उसकी डेट थी आपकी पच्चीस पच्चीस अप्रैल, जिसकी डेट अब खत्म हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ पे भी कोई डेट का प्रावधान नहीं NOTIFICATION में, और यहाँ भी कोई डेट का प्रावधान नहीं, पच्चीस तारीख इसकी लास्ट डेट थी। तो ये बिल्कुल ध्यान रखें, बिल्कुल गलत फॉर्म ना भरें। तो ये कन्फ्यूजन था लोगों को, मैंने बता दिया। सिलेबस हमारे पास अवेलेबल है, ये सिलेबस ओल्ड वालों का है जिसमें हम लोग सी लैंग्वेज पढ़ते थे, और ये नया वालों का, इसमें हम लोग पाइथन वगैरह पढ़ेंगे। तो सिंपल सा डिफरेंट है। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। और, और दूसरी चीज़ बता दें आपको, जो डेट है अभी कोई बढ़ी नहीं है, जो कि आपकी डेट आई है एग्जाम की, वो अभी डेट बढ़ी नहीं है। तो जैसे ही कोई डेट अगर हमारे पास आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दें, शेयर कर दें, इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। कमेंट करेगा आपकी कोई भी डाउट है इसके संदर्भ में। तो thank you for watching. Welcome TechVideo Guru. तो स्टूडेंट आज हम आपकी क्लास लगाएंगे CSS framework की जो हमारी चल रही थी M two R five web designing and publication new syllabus की। तो इसमें हमने एक क्लास आपको दी थी कल, जिसमें कि हमने उसका इंट्रोडक्शन बता दिया था आपको, framework क्या होता है वो बता दिया था, इंट्रो बता दिया था, और उसमें कुछ कलर, कंटेनर, पैनल, बॉर्डर्स, कुछ फॉन्ट्स के बारे में हम बात कर रहे थे। आज हम इसकी फिर से एक वीडियो बना रहे हैं, डिटेल में आपको कंटेनर के बारे में, पैनल के बारे में, बॉर्डर के बारे में, फॉन्ट का, सभी का एक एक एग्जांपल आपको बता देंगे। कल हमने आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर की थी, आपको टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, बैकग्राउंड कलर चेंज करना है, पैनल लगाना है, कंटेनर लगाना है, ये सारी चीज़ें बताई थी। अभी भी आपकी काफ़ी चीज़ बताई, जैसे कि टेबल बचा हुआ है, लिस्ट बची हुई है, इमेज है। तो आज हम इनके बारे में कुछ और चीज़ें आपको बताएंगे और बहुत ही सिंपल वे में बताएंगे। वीडियो अच्छी लगे जरूर लाइक किया करें, वीडियो को कमेंट करें अपने कोई डाउट्स हों इस वीडियो को लेके, और शेयर कर दें जो भी आपके फ्रेंड मित्र हैं जो तैयारी कर रहे हैं O LEVE की, वो अपना इस वीडियो की हेल्प से अपना पेपर को क्रॉस कर सकें। PDF notes अवेलेबल है, फोर हंड्रेड रुपये कॉस्ट है इसका, आप वीडियो क्लास और पीडीएफ परचेस कर सकते हैं। तो चलिए आज हम बात करेंगे आपके सिलेबस के अनुसार चल रहे हैं, इसीलिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो लास्ट क्लास यहाँ पे आपकी पड़ी हुई है, आप जाकर इसको देख सकते हैं CSS framework की, इसको जरूर देख लें। जब आप ये देख लेंगे तभी आपको आगे समझ में आएगा, क्योंकि इसमें हमने आपको बेसिक डिटेल में समझा दिया है। तो हम बात करेंगे नोटपैड पे, कंट्रोल एन करते हैं, न्यू फाइल बनाते हैं यहाँ पे, और इसका नाम देंगे हम कंटेनर के बारे में हम सीखेंगे। तो कंटेनर के हमने कल आपको बताया था, लेकिन आज आपको पूरा डिटेल में बताएंगे, एक पूरा एग्जांपल बता के कि कंटेनर में कैसे हम लोग हेडर और फुटर को लगाते हैं। तो यहाँ पे हम लगाएंगे हेडर, एक पूरा मान लीजिए आपका पेज है, एक ये हेडर बनाएंगे यहाँ पे हम इस प्रकार से, और एक नीचे आपका बनाएंगे फुटर।
और बीच में हम यहाँ पे ये जो आपका फुटर बनाएंगे, हेडर और फुटर, और बीच में हम यहाँ पे एक इमेज देंगे और इमेज के साथ यहाँ पे कुछ टेक्स्ट देंगे। तो एक पूरी कंप्लीट एक वेबसाइट आपको बना कर दिखाएंगे किस प्रकार से कंटेनर के माध्यम से इसको डिजाइन किया जाता है सिंपली वे में। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या ज़रूरत पड़ेगी इसके लिए, तो कल की वीडियो मैंने बताया था कि इसके लिए आपको एक लिंक करना होता है अपने जो CSS framework के जो बाय डिफ़ॉल्ट लाइब्रेरी होती है उनको लिंक करना होता है। तो उसको आप लिंक करने के दो तरीके हैं, या तो आप ऑनलाइन जो इसका लिंक है वहाँ से लिंक कर लें जो डब्ल्यू थ्री स्कूल की वेबसाइट थे, या तो फिर उसको आप डाउनलोड कर लें और ऑफलाइन अपने फोल्डर से लिंक कर लें। तो मैंने यहाँ पे अपने फोल्डर से लिंक किया हुआ है। तो जितना कोड हमको चाहिए उतना कोड हम निकाल लेंगे जो कि हमारा पहले का लगा हुआ था। तो कल वाली कोड में हमने यहाँ तक का तो हमें कोड चाहिए चाहिए, तो इतना हम कॉपी कर लेते हैं। यहाँ से दोबारा नहीं हमको लिखना पड़ेगा, तो इतना हम यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। तो इतना तो आपको लिखना ही है सभी उसमें। इसको लैंग्वेज चेंज कर दें, यहाँ पे HTML पे कर दें, तो ये हो गई लैंग्वेज। इस ये जो इसका मतलब क्या होता है, meta tag view point content width with, इसका मतलब क्या होता है, ये इसलिए यूज़ करते हैं हम लोग कि मान लीजिए कोई ब्राउज़र सपोर्ट नहीं करता है, तो जब हम ये लिख देंगे व्यू पॉइंट कंटेंट विड्थ जो रहेगी सभी विड्थ में, यानी कि सभी फ्रेम में आपका ये सपोर्ट कर जाएगा, किसी भी ब्राउज़र होगा कोई वर्जन का उसमें ये आपका शो कर सपोर्ट करेगा, इसलिए इसका यूज़ करते हैं। इसको आप यूज़ कर भी सकते हैं नहीं भी, लेकिन बेसिकली यूज़ किया जाता है इसको। तो आप इसको यूज़ करें, इतना आपको सभी में लिखना है। इससे अगर आप हटा भी देंगे तब भी, इससे पहले की जो वीडियो हमने आपको बताई थी उसमें हमने इसका उपयोग नहीं किया था, लेकिन आप इसको कर भी सकते हैं या नहीं भी। फिलहाल अभी हम नहीं करते हैं क्योंकि आप फिर कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको इतना एडवांस में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया हमारे पास लिंक हमने यहाँ पे कर दिया है आपके सामने। तो ये देखिए लिंक हमने किया है अपने फोल्डर का जहाँ पे हमने इसको रखा हुआ है, ओपन करके दिखा देते हैं। ये हमने CSS का फोल्डर बनाया था, CSS tutorial का, इसमें ये सारे कोड रखे हुए हैं। तो अभी इसको हमने सेव नहीं किया है, तो हम बात करेंगे आज जो हमारा टॉपिक है CSS, कहाँ गया आपका CSS container. तो कंटेनर देखते हैं किस प्रकार से फोटो हेडर के साथ इसको बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कंबाइन कंटेनर कंटेनर इसको बोलते हैं। तो अब यहाँ पे आ गए हम, उसके बाद हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे सीधे बॉडी को। तो हमने लगाई बॉडी, ये हो गई बॉडी आपकी। बॉडी के अंदर हम क्या लिखेंगे, बॉडी के अंदर हम लगाएंगे एक डिवीजन क्लास जिसमें हम लिखेंगे एक हेडर। तो यहाँ पे हम लगाते हैं डिवीजन, इस प्रकार से डिवीजन। एक ही में हम आपको सारी चीज़ बता देंगे बहुत ही सिंपल वे में, इसको देखें। और डब्ल्यू थ्री डैश कंटेनर, हम कंटेनर बना रहे हैं तो डब्ल्यू थ्री यहाँ पे आपका कॉलन जरूर लगाएं, नहीं तो ज़रा से भी आप गलती करेंगे आपका प्रोग्राम जो है रन नहीं करेगा। तो कंटेनर, उसके बाद हम यहाँ पे लिख रहे हैं जो इसका जो बैकग्राउंड रहेगा वो रहेगा red, W three dash red हमने कर दिया मान लीजिए, और ये हमने इसको बंद कर दिया।
ठीक है, तो ये आपका बंद हो गया। नीचे आते हैं पहले। अब हम यहाँ पे एक हेडिंग ले रहे हैं एच वन, जो कि हमारी होगी किस प्रकार की हेडिंग, यहीं पे लिख देते हैं, मान लीजिए हेडर लिख देते हैं, या मान लीजिए लिख देते हैं TechVideo Guru, TechVideo Guru हमने एक हेडिंग डाल दी। ठीक है, ये हमने डाल दिया, डिवीजन को बंद कर दिया, ये हो गया आपका। तो ये आपका हेडर हो गया। इसको अगर आप देखेंगे, अगर हम सेव करते हैं इस फाइल को, पहले तो कंट्रोल एस पे जाएं और इसको सेव करें। सेव कर रहे हैं हम किस नाम से, container, C O N T A I N E R dot H T M L. ये जरूर ध्यान रखें, अगर आप एच टी एम एल नाम से सेव नहीं करेंगे तो ये रन नहीं करेगी। Container dot H T M L से कर दिया, इसको हम रन करा कर देखते हैं तो आपको किस प्रकार से फाइल दिखेगी। आपका TechVideo Guru नाम से एक बैकग्राउंड और ये इसका कंटेनर आपका ऐड हो गया रेड कलर में। तो सिंपल सा आपका फुटर यहाँ से तैयार हो गया। अब बात करेंगे इसमें हमें इमेज लगाना है। मान लीजिए अपनी कंपनी का हम लोगो देना चाहते हैं, जो TechVideo Guru हमारा चैनल है उसका लोगो हम यहाँ पे देना चाहते हैं, तो किस प्रकार से इमेज दे सकते हैं, तो हमको ऐड करना पड़ेगा I M G tag का, I M G S R C screen, और जो आपका इमेज है आपके फोल्डर में इमेज का नाम है वो आप ऐड कर दें। तो हम ओपन करते हैं, यहाँ पे देखते हैं जो हमारा इमेज यहाँ पे पड़ा हुआ है ये TechVideo Guru का, तो ये किस नाम से फाइल है यहाँ पे, लोगो टेक, और ये जो फाइल फॉर्मेट है वो कौन सा है, पीएनजी का। तो हम यहाँ ऐड करेंगे लोगो टेक डॉट पीएनजी। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे लोगो टेक डॉट पीएनजी। इस प्रकार से हम इसका नाम ऐड कर देंगे और इसको बंद कर देंगे। ये हो गया आपका। स्पेस करेंगे और यहाँ लिखेंगे ऑल्ट, इसका नाम दे देंगे ऑल्ट इक्वल टू मान लीजिए टेक हम नाम दे देते हैं, एक की उसका नाम फ्रेम कर देते हैं। और उसके बाद स्टाइल, इसकी स्टाइल आपकी कितनी रहेगी, क्या रहेगी, तो स्टाइल इक्वल टू इसकी जो विड्थ रहेगी वो रहेगी आपकी हंड्रेड पे, या छोटा बड़ा आप जो भी कर सकते हैं अपने अनुसार। Width equal to W I D T H, width जो रहेगी इसकी वो रहेगी हंड्रेड परसेंट। हमने विड्थ कर दी इसकी, इसको बंद कर दिया। ठीक है, तो ये आपका जो है वो कोड बन गया। आगे चलते हैं, इमेज, इमेज हमने यहाँ पे आपका ऐड कर दिया। अब इसमें आपको कुछ नहीं करना है, अब नीचे आना है, हम लिखेंगे यहाँ पे डिवीजन, फिर से क्लास, इसमें हम क्या ऐड करेंगे अब एक डब्ल्यू आपका फुटर अब बनाएंगे यहाँ पे। तो इसका जो टेक्स्ट लिखेंगे बेसिकली पैराग्राफ जो इस टेक्स्ट इमेज के नीचे आएगा वो हम लिखना बता रहे हैं आपको, वो किस प्रकार से लिखते हैं। तो क्लास हमने लिखा, उसके बाद हम यहाँ पर क्या लिखाएंगे डब्ल्यू थ्री कंटेनर, सिंपल सा, क्योंकि हमको स्पेस आपको देना होता है इसलिए डब्ल्यू थ्री कंटेनर का यूज़ करते हैं, जिससे कि आपका जो राइट साइड में लेफ्ट साइड में स्पेस आपको भरपूर मिल सके। तो ये हो गया आपका।
अब यहाँ पे पैराग्राफ हमें लिखना है। पैराग्राफ के अंदर कोई भी टेक्स्ट ले सकते हैं, तो यहाँ पे हमने डेमो टेक्स्ट लेके रखा हुआ है, तो यहाँ से उठा के हम कॉपी पेस्ट कर देंगे। कोई भी टेक्स्ट आपने आप लिख भी सकते हैं। तो समय बचाने के लिए मैं आपके लिए यहाँ से एक टेक्स्ट को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जाके हम पेस्ट कर देंगे। तो ये थोड़ा सा हमने टेक्स्ट ले लिया और ये पैराग्राफ यहाँ बंद हो गया, ये आपका डिवीजन यहाँ पे बंद हो गया। ठीक है, इतना आपका काम हो गया। ये आपका एक पैराग्राफ पड़ गया आपके फोटो के नीचे। अब यहाँ पे हमको फुटर बनाना है। फुटर के लिए फिर वही काम करेंगे जो कि हमने यहाँ पे हेडर के लिए किया था, हेडिंग में जो हमने ऐड किया था ये चीज़। तो हम इसी को कॉपी कर लेते हैं, इसको आपको लिखना नहीं पड़ेगा बार बार। तो यहाँ पे हम आते हैं और ये हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब इसमें हमको चेंजमेंट क्या करना है, इसका जो कलर है डब्ल्यू थ्री रेड किया था यहाँ पे हमने, वो वैसे रहने देते हैं और इसका जो फुटर का साइज है हम कर देते हैं थोड़ा छोटा, यानी कि एफ फाइव कर देते हैं। तो हमने एफ फाइव कर दिया इसको और इसके अंदर हमने लिख दिया फुटर, या आप जो भी लिख सकते हैं, TechVideo Guru लिख दें या हम लिख देते हैं फुटर, जैसे कि आपको समझ में आया। फुटर हमने लिख दिया यहाँ पे, F double O T R होता है, तो ये हमने लिख दिया। ओके, आपका काम हो गया ख़त्म। ये आपका लॉक हो गया, बॉडी आपकी बंद हो गई। अब आपका एच टी एम एल जो बंद करना है उसको और आप बंद कर दें तो ये आपका प्रोग्राम कंप्लीट हो जाएगा। ये हमने एच टी एम एल को बंद कर दिया, हो गया आपका कोड कंप्लीट। इसको हम सेव करेंगे। तो इतना आपको करना था कंटेनर को बनाने के लिए। इसको रन करा कर देखते हैं। तो यहाँ पर हमने जब इसको रन कराया तो आपने देखा आपकी एक हेडर बन गई जो TechVideo नाम से, इमेज आ गया, इमेज के नीचे कुछ टेक्स्ट आ गया। इसका साइज और छोटा कर देते जिससे कि आपको अच्छे से दिखाई दे। इसको हम 50% कर देते हैं तो और अच्छे से आपको दिखाई देगा ये। तो इसको रन करते हैं यहाँ पर जाके, तो ये 50% हो गया। तो इस प्रकार का आप आपका एक हेडर और फुटर आपका तैयार हो जाता है CSS framework के माध्यम से। आपको कुछ भी नहीं करना होता, सिर्फ आपको कुछ कंटेनर लगाने होते हैं, बाकी बाय डिफॉल्ट आपके में कोडिंग आपकी होती है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी वेबसाइट आप इस प्रकार से तैयार कर सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका कंटेनर बनाना, बहुत ही सिंपल वे में मैंने आपको बता दिया। आगे चलते हैं और सेम टॉपिक देखते हैं, पैनल का बॉर्डर वगैरह देखते हैं, एक एक एग्जाम्पल सभी का आपको बता देंगे। तो चलिए स्टूडेंट अब बात करेंगे डब्ल्यू थ्री पैनल्स की। पैनल किस प्रकार से बनाते हैं। तो पैनल बेसिकली एक टेक्स्ट होता है, उसके अंदर आपको पैनल की तरह ब्रैकेट की तरह से ये आपका हो गया एक पैनल, एक पैनल ये होगा, इस प्रकार से पैनल होते हैं। ये आपके राउंड में हो सकते हैं, स्क्वायर में हो सकते हैं, या किसी भी शेप में आप इसको डिजाइन कर सकते हैं। तो मैं इसी कोड के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो अभी आपका कंटेनर का हो गया था, तो आगे इसी को आप चाहें तो कंट्रोल सी कर सकते हैं, सेव एज कर सकते हैं, या इसी में आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हो गया आपका कंटेनर का। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आए। न्यू फाइल पे चलते हैं, कंट्रोल we करते हैं और इसमें हम कुछ एडिट करेंगे और इसको सेव कर लेते हैं। सेव एज करते हैं इसको, किस नाम से, पैनल नाम से, P A double L E L dot H T M L. तो panel dot H T M L के नाम से हमने इसको सेव कर दिया, ठीक है।
तो सब कुछ सेम रहेगा इसमें। पैनल आपको सिर्फ इसमें ऐड करने हैं, तो किस प्रकार से ऐड करेंगे, तो कहाँ से हम चेंज करेंगे, बॉडी के बाद से। तो बॉडी के बाद हमने यहाँ पर लगाया डब्ल्यू थ्री कंटेनर और ये जो हमने लिखा है रेड, इसको हटा देते हैं क्योंकि हमको बैकग्राउंड नहीं चाहिए इसमें। और इसके बाद हमको एक हेडिंग चाहिए, तो हेडिंग में हम यहाँ पे H two, H two size ले लेते हैं, एच वन भी आप कर सकते हैं। मैं अभी छोटा साइज ले रहा हूँ यहाँ पे, तो मैंने यहाँ पे एच टू कर दिया। इसको बड़ा कर लेते हैं जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे। और यहाँ पे हम लिखेंगे डिस्प्ले पैनल, हम पैनल बना रहे हैं तो यहाँ लिखेंगे display P A double N E L, panel का प्रोग्राम बना रहे हैं, P A N E L होता है बेसिकली पैनल्स। तो अब यहाँ पे हमने पैनल लिख दिया, ये आपका क्या होगा, हेडिंग हो गई। अब इसमें आप नीचे एक पैराग्राफ दे सकते हैं पैनल के बारे में अगर देना चाहें तो। तो मैंने यहाँ पे मान लीजिए एक पैराग्राफ दे दिया इस प्रकार से। तो कुछ भी आप यहाँ पे लिख दें ए बी सी डी, मैं यहाँ सिंपल सा लिख देता हूँ यहाँ से उठा के। तो इतना आपने डाल दिया। उसके बाद हम आते हैं नीचे डिवीजन पे। अब डिवीजन में आपको क्या करना है जो आपको बताते हैं, तो ये सब हटा दें पहले आप। तो एक ही डिवीजन में हम काम करेंगे और आपको समझा देंगे। तो हमने लिया सबसे पहले यहाँ पे डिवीजन टैग, और इसके अंदर हमको इमेज तो ऐड करना नहीं है, तो इमेज यहाँ से हटा दें आप बिल्कुल भी। डिवीजन के अंदर आपको क्या लिखना है वो आपको बताते हैं। यहाँ पे हम पैराग्राफ लिखेंगे एक पैराग्राफ के हमने लिखना क्या है, I am a panel, हमने लिख दिया I am a panel, ये आपने लिख दिया, ठीक है। अब इसका जो है आपका क्या है, ये पैराग्राफ है। अब इसमें आपको डालना है कलर, तो डिवीजन के बाद आपको ऐड करना पड़ेगा यहाँ पे CLASS, CLASS के इक्वल टू आपका रहेगा डब्ल्यू थ्री डैश, आपको क्या ऐड करना है panel, P A N E L. हमने पैनल को ऐड किया यहाँ पे इस प्रकार से, और पैनल का जो हमारा कलर रहेगा वो किस प्रकार का रहेगा, डब्ल्यू थ्री डैश रहेगा पहला आपका रेड कलर। तो ये हो गया आपका एक डिवीजन आपका तैयार हो गया, ठीक है। उसके बाद तो एक डिवीजन अभी आपका ये आपका एक पैनल जो है वो यहाँ पे तैयार हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, ये पैराग्राफ के बाद इसको डिवीजन को बंद कर देते हैं यहाँ पहले, तो ये हमने बंद कर दिया, ठीक है। उसके बाद अब इसी को हम कॉपी करते जाएंगे नीचे, हमें चार पांच पैनल बनाने हैं इसी प्रकार के, उसको हम कॉपी और पेस्ट करते जाएंगे। तो हमने इसको कॉपी किया और नीचे लाए हम, यहाँ पे हमने एक दो तीन बार हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ठीक है। एक बार और कर देते हैं, चार बार, जिससे आपका दो कलर मैचिंग बन जाए। अब एक में हम जो कलर कर देंगे वो ग्रीन कर देंगे, जिससे कि आपका कलर चेंज हो जाए, और एक में रेड रहेगा, लास्ट वाले में हम फिर से यहाँ पे ग्रीन कर देंगे। तो दो में हमने क्या दिया ग्रीन, और दो में हमने कर दिया रेड। पैनल में आपने इतना चेंजमेंट आपको करना है और इसमें कोई भी आपको चेंजमेंट नहीं करनी है। नीचे आएंगे हम, डिवीजन यहाँ पे आपका बंद है पैराग्राफ के नीचे, नीचे आते हैं और बॉडी को बंद करते हैं। यहाँ पे बॉडी को हमने बंद किया, ठीक है। एचटीएमएल को हमने बंद किया। अगर कुछ मिस्टेक होगी उसको देख लेंगे, हो सकता है कोई मिस्टेक हुई हो, वो भी आपका पता चल जाएगा, कोई इशू नहीं है, उसके लिए आप बेफिक्र रहें। कोई भी मिस्टेक अगर होगी उसको हम लोग सॉर्ट आउट कर लेंगे। तो इतना चीज़ हो गया। अब इसको पहले सेव करते हैं और रन करा के देखते हैं कि क्या ये प्रोग्राम ठीक बना है, नहीं बना होगा तो इसमें एडिटिंग करेंगे। तो ये हमने बेसिकली रन कराया और देखते हैं क्या आता है यहाँ पे। तो ये देखिए अभी इसमें एरर आ रही है कुछ, इसका मतलब इसमें बहुत ही बड़ी कोई मिस्टेक है, उसको देखते हैं क्या मिस्टेक यहाँ पे हुई है। तो इसको ओपन करते हैं और देखते हैं, चेक करते हैं। तो देखिए मिस्टेक हमने इसमें कहाँ की थी, ये जो ब्रैकेट थे सारे हमने क्लोज वाले लगा दिए थे, जो कि हमने कॉपी पेस्ट किया था, इस कारण से ये गलती हो गई थी। तो अब देखिए सारे, जब आपका इस प्रकार से पूरे कोड को मैच करेंगे, जब भी कोई भी एक, एक टैग पे आप क्लिक करेंगे तो आपके मैच करने चाहिए, इससे कि आपको पता चल जाए कि हाँ आपका कोड एकदम सही बना हुआ। आप इसको सेव करते हैं और अब इसको रन करा कर देखते हैं कि आपको आउटपुट मिलता है। तो इस प्रकार से आपका पूरा पैनल है जो वो बन के आ जाएगा। तो इसी को कोड, इसी कोड को हमने डिजाइन किया था, तो हमने लिखा था यहाँ पे, हम कोडिंग दिखा देते हैं आपको यहाँ पे छोटा करके। तो हमने इसमें कोडिंग किस प्रकार से की, तो इसमें मेटा टैग हमने ऐड किया, अगर इसको ना भी करेंगे तो भी ये आपका वर्क करेगा। ये देखें, तो हमने इसमें क्या ऐड किया, डिवीजन लिया, W three container display panel यहाँ लगा दिया इस प्रकार से, उसके अंदर हमने टेक्स्ट डाल दिया पैराग्राफ में ये। उसके बाद हमने तीन डिवीजन यहाँ पे फोर डिवीजन ऐड किए हैं, जिसको डब्ल्यू पी पैनल हमने दिया है, पैनल हमने यूज़ किया। पहला लिखा division class equal to panel and W three panel W three, इसका कलर हमने रेड कर दिया, इसमें पैराग्राफ दे दिया I M A panel. ये डिवीजन आपका एक पैनल हो गया, इसी को हमने चार बार पेस्ट कर दिया यहाँ पे और सभी में कलर हमने ऐड कर दिया। तो इस प्रकार से आपके पैनल में पैनल आपके ऐड हो गए। तो इसमें आपके पैनल हो गए, ये आपके पैनल कहलाते हैं, और इधर जो आपका स्पेस मिला ये आपका कंटेनर आपका कहलाता है। तो इसी प्रकार से नीचे लिखते जाएंगे, पूरी बॉडी और एचटीएमएल को बंद कर देंगे। तो ये था सिंपल सा आपका पैनल का प्रोग्राम जो कि मैंने आपको बता दिया। अब इसी में आपको पैनल को राउंड करना है, तो इसी में पैनल आपका राउंड हो जाएगा। तमाम तरह के पैनल आपके इसमें बनते हैं, अलर्ट पैनल है, राउंडेड पैनल है। तो राउंडेड के लिए बेसिकली आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए राउंडेड के लिए आपको लिखना पड़ेगा राउंडेड पैनल, इतना सिर्फ आपको लिखना पड़ेगा। उसका साइज वगैरह जो भी है, एक्स्ट्रा लार्ज या लार्ज, जो कल की वीडियो हमने आपको बताया था वो आप कर सकते हैं। तो सिंपल सा है, कोई इसमें ज़्यादा कठिन नहीं है। तो यहीं पे मैं आपको एक में दिखा देता हूँ करके, जैसे कि यही है आपका एक डिवीजन क्लास में आते हैं, ये डिवीजन क्लास है मान लीजिए, इसमें भी आपको एडिट करना था, ये आपका रह गया यहाँ पे। तो इसमें हम मान लीजिए आपको राउंडेड का ही बता देते हैं यहाँ पे, तो आपको लिखना पड़ेगा डबल राउंडेड, इस प्रकार से आप लिखें राउंडेड पैनल। डिवीजन में आपको लिखना पड़ेगा यहाँ के डब्ल्यू थ्री पैनल और उसका जो साइज है वो आपको राउंड करना पड़ेगा। तो डिवीजन के अंदर आए हमने क्लास लिखा डब्ल्यू थ्री, इसको जेड करते हैं कि डब्ल्यू थ्री पैनल, स्पेस किया, इसका कलर हमने दे दिया है डब्ल्यू थ्री रेड, ठीक है। यहाँ पे आते हैं और लिखते हैं डब्ल्यू थ्री डैश राउंड, हमने लिखा है राउंड, ठीक है, डैश किया X, X large, extra large हमने कर दिया। तो इतना हमने कर दिया, इसको सेव करते हैं और रन करा के देखते हैं। तो देखिए इसका जो साइज है वो आपका राउंड हो गया। पहले वाले का हमने एक्स्ट्रा लार्ज कर दिया और राउंडेड कर दिया, तो आपका पहला आपका पैनल जो है राउंड हो गया। तो इसी प्रकार से आप तमाम तरह के इसमें पैनल को डिजाइन कर सकते हैं। ये सारे टैग आपके उसके अंदर दिए हुए हैं। तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक इसमें जो हमारे पास है वो है बॉर्डर बनाना। तो बॉर्डर बनाते हैं।